हेलो स्टूडेंट्स, मैं बसंत यादव आज इंग्लिश क्लासेस 11 में स्नैपशॉट बुक की chapter Albert Einstein at school की चर्चा करूंगा, जिसे पैट्रिक प्रिंगल द्वारा लिखा गया है। इस वीडियो को ध्यान से देखें व समझें। कहानी शुरू करने से पहले थोड़ा अल्बर्ट आइंस्टीन के बारे में बताएंगे। अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्म जर्मनी में बुटेनबर्ग के एक यहूदी परिवार में हुआ था। उनके पिता एक इंजीनियर और सेल्समैन थे। उनकी मां पॉलिन आइंस्टीन थी। हालांकि आइंस्टीन को शुरू शुरू में बोलने में कठिनाई होती थी, लेकिन वे पढ़ाई में ज़्यादा अच्छे नहीं थे। उनकी मातृभाषा जर्मनी थी और बाद में उन्होंने इतालवी और अंग्रेजी सीखी। 1880 में उनका परिवार म्यूनिख शहर चला गया। अल्बर्ट आइंस्टीन एक विश्व प्रसिद्ध सैद्धांतिक भौतिकविद थे, जो सापेक्षता के सिद्धांत और द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण के लिए जाने जाते हैं। उन्हें सैद्धांतिक भौतिकी, खासकर प्रकाश विद्युत उत्सर्जन की खोज के लिए 1921 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। Let's begin the story Albert Einstein at school. Einstein एक जर्मन स्कूल में पढ़ रहा था जो म्यूनिख में स्थित था। इसके इतिहास शिक्षक मिस्टर ब्राउन ने पूछा, नेपोलियन ने किस सन में वाटरलू में पर्सिया द्वारा पराजय का मुंह देखा था? बालक ने दो टूक शब्दों में स्वीकार कर लिया कि वह सन नहीं बता सकता, वह शायद भूल गया था। शिक्षक ने जानना चाहा कि क्या तुमने कभी कोई तथ्य याद रखने का प्रयास किया है? आइंस्टीन ने पुनः ईमानदारी से मान लिया कि उसे एक तारीखें या सन याद करने में कोई रुचि नहीं है। उसने तर्क दिया कि ये तत्व तो किसी भी पुस्तक में मिल जाते हैं, उन्हें रटने में कोई बुद्धिमत्ता नहीं है और शिक्षा का यह उद्देश्य भी नहीं है। शिक्षक ने अल्बर्ट को कहा कि अच्छा, तुम ही शिक्षा के लक्ष्य के बारे में बताओ। अल्बर्ट ने कक्षा को बताया, मेरी राय में तथ्यों तथा तारीखों को याद करने से अधिक महत्वपूर्ण है विचारों का अध्ययन। मैं तो यह जानना चाहूँगा कि सैनिक क्यों एक दूसरे से जान के दुश्मन बन गए। शिक्षक ने चीख कर कहा कि तुम तो स्कूल के लिए कलंक या अपमान हो, तुम तो अपने पिता से कहो कि तुम्हें इस स्कूल से निकाल ले जाए। अल्बर्ट बहुत दुखी था। सारा दिन बुरा गुजरा। उसकी इच्छा नहीं हुई कि वह अगले दिन उसे स्कूल में जाए, पर उसके पिता तो उसे यहाँ से तब तक नहीं निकालेंगे जब तक वह डिप्लोमा हासिल नहीं कर लेता। निर्धन होने के कारण वह म्यूनिख के एक पिछड़े निर्धनों की बस्ती में एक कमरा किराया पर लेकर रह रहा था। उसे इस बस्ती से भी नफरत थी क्योंकि यहाँ का वातावरण गंदी बस्ती वाला था। उसकी मकान मालकिन अपने बच्चों की रोज ही पिटाई किया करती थी तथा सप्ताहांत में उसकी अपनी पिटाई नशे में धुत पति द्वारा होती थी। अल्बर्ट को सौभाग्य से एक अच्छा मित्र यूरी मिल गया था। उसने यूरी से अपने स्कूल की तथा निवास स्थान की समस्या की चर्चा की। उसने बताया कि मैं स्कूल डिप्लोमा के लिए होने वाली परीक्षा पास नहीं कर पाऊंगा। उसने इस समस्या का जिक्र अपनी चचेरी बहन एल्सा से भी किया।
जब वह म्यूनिख आई, बहन ने समझाया कि हिम्मत मत हारो तथा परीक्षा में जो कुछ तुम्हें आता हो वही लिख देना। पर अल्बर्ट की समस्या तो यह थी कि वह कुछ भी रट नहीं सकता था। बहन ने पूछा कि तुम्हारे बगल में दबी पुस्तक कौन सी है? वह तो भूविज्ञान विषय की थी जो उसके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं था। अल्बर्ट का दूसरा शौक था संगीत। वह नियमित रूप से वायलिन बजाया रहता था जब तक कि मकान मालकिन उसे शोर बंद करने का आदेश नहीं देती थी। वह तो स्वयं बच्चों के शोर शराबे में तंग रहती थी। अल्बर्ट ने छह माह पश्चात यूरी को बोला कि वह म्यूनिख छोड़ देना चाहता है। अपने पिता का पैसा बर्बाद करना नहीं चाहता था। उसकी इच्छा थी कि इटली के मिलान नामक नगर में पढ़ाई करे। उसने यूरी से अनुरोध किया कि किसी डॉक्टर मित्र से मुझे एक सर्टिफिकेट दिलवा दे कि मुझे स्नायु संबंधी बीमारी है और मुझे इस नगर से बाहर चला जाना चाहिए। यूरी ने अपने साथी डॉक्टर अर्नेस्ट व्हील से बात की जो स्नायु विशेषज्ञ नहीं था। फिर भी उसने अल्बर्ट से कहा कि डॉक्टर से वह सब कुछ सच सच बोलना। यह प्रमाण पत्र देने को राजी हो गया कि अल्बर्ट को स्नायु संबंधी तकलीफ है और उसे छह माह तक स्कूल से अवकाश दिया जाना जरूरी है। डॉक्टर ने सेवा के लिए कोई फीस भी नहीं ली। छह माह तो काफ़ी लंबा समय था। अल्बर्ट को स्कूल छोड़ने की ज़रूरत न थी और ज़रूरत हुई तो वह पुनः आकर अपनी डिप्लोमा की पढ़ाई शुरू कर सकता था। अल्बर्ट ने सोचा कि यह मेडिकल सर्टिफिकेट लेकर मुख्य शिक्षक के पास अगले दिन जाएगा, पर यूरी ने सलाह दी कि पहले अपने गणित शिक्षक मिस्टर कोच से एक प्रमाण पत्र ले लेना। मिस्टर कोच भी अल्बर्ट की इस बात से सहमत थे कि बालक अपना समय म्यूनिख की कक्षा में व्यर्थ नष्ट कर रहा है, क्योंकि उसकी जानकारी तो उसके शिक्षक से भी बेहतर है। उन्होंने प्रमाण पत्र दे दिया। अल्बर्ट अब उच्च स्तरीय गणित का अध्ययन करने हेतु किसी कॉलेज में जा सकता था। मुख्य अध्यापक ने अल्बर्ट को बुला भेजा तथा बोला कि तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि स्कूल से निकल जाओ। यह तो एक प्रकार का निष्कासन था। दूसरा विकल्प यह था कि अल्बर्ट स्वेच्छापूर्वक स्कूल छोड़कर चला जाए। उन्होंने कहा कि तुम पढ़ना ही नहीं चाहते और हमेशा विद्रोह करते रहते हो। अल्बर्ट बोला, मैं तो वैसे ही स्कूल छोड़कर जाने वाला था। वह ऑफिस से निकला तथा उस स्कूल को त्याग आया जहां उसने पांच दुखदाई वर्ष बिताए थे। यूरी ने उसे शुभेच्छाओं के साथ अलविदा बोला। उसे आशा थी अल्बर्ट मिलान में खुश रहेगा। Thank.